Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही सिंपल सी लंच रेसिपी, जिसके लिए मैंने एक पैन में लिया है घी, जिसको मैं मेल्ट होने दे रही हूँ। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ कुछ तड़के वाले ingredients, क्योंकि हम बना रहे हैं kadhi pakora, वो भी तड़के वाला विथ rice. तो उसके लिए मैंने एक पैन में घी में डाला है मैंने थोड़ा सा जीरा और लाल मिर्च, और उसके साथ ही मैं डाल रही हूँ लौंग, काली मिर्च। आप तड़के में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले कम ज़्यादा डाल सकते हो या स्किप भी कर सकते हो। और थोड़ा सा राई, मस्टर्ड सीड्स। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए चॉप किए हुए प्याज। आप कोई भी शेप में कट कर लीजिए, चॉप कर लीजिए, डजेंट मैटर, क्योंकि वो हमारे कढ़ी जो हम बनाएंगे उसके अंदर मिक्स होने वाले हैं। तो अब ये देखिए तड़का मैंने एक अच्छा सा तड़का तैयार कर लिया है। जब तक कि हमारे जो ऑनियंस है, प्याज है, थोड़े से ब्राउन कलर में ना हो जाए। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च, हाफ टी स्पून लाल मिर्च डालेंगे। ये देखिए मैंने साइड में पकोड़े कढ़ी बना के तैयार रखी है, वही मैं इसमें पोर करने वाली हूँ। आप कोई भी पकोड़े वाली कढ़ी बना लीजिए, चाहे तो अनियन या पटेटो pakoda या फिर मूंग दाल के पकोड़े। जो भी लेफ्ट ओवर हमारे पास बचे हैं उनको कढ़ी में डाल लीजिए, कढ़ी तैयार हो जाएगी। और ये देखिए कितना अच्छा तड़का लग रहा है हमारी कढ़ी में। अब मैंने क्या किया है कि पहले से ही कुक करके rice रख रखे हैं, प्लेन rice. उनको मैं इस जो कढ़ी है हमने तड़का तैयार किया है उसमें पोर करने वाली हूँ। ये देखिए मैंने डाल दिए। अब हम इनको कर लेंगे अच्छे से मिक्स, और ये हमारी बहुत ही इंस्टेंटली और बहुत ही यमी रेसिपी रेडी है, kadhi pakora with rice. और ये थोड़ा सा गरम मसाला मैंने लास्टली ऐड किया है ताकि इसकी जो खुशबू और फ्लेवर है वो हमें अच्छे से मिले। तो बस अब इनको मैंने कर दिया नाइस मिक्स, और ये हमारे कढ़ी पकोड़े बनके रेडी है विथ rice. और ये बहुत ही यमी टेस्ट में होते हैं और आपको बहुत ही अच्छे दिख रहे होंगे। अब मैं इनको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। देखिए इसको हमें अलग से तड़का देना होगा तभी इनको फ्लेवर मिलेगा हमारे कढ़ी और पकोड़े उसके साथ rice को। अब ऊपर में ऊपर से चॉप किए हुए धनिया डाल रही हूँ मैं, और थोड़े से ऑनियन से और इसको गार्निश कर देते हैं। ये देखिए थोड़े से कटे हुए अनियन से मैं इसको गार्निशिंग कर देती हूँ, और ये हमारा lunch रेडी है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you friends for watching.